नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं Delhi subordinate service selection board यानी कि DSSSB की ओर से आई हुई नई वैकेंसी की फॉर्म कैसे भरनी है स्टेप बाय स्टेप। तो नोटिफिकेशन वगैरह तो पहले ही जारी कर दी गई थी, ऑनलाइन आवेदन शुरू हो चुका है इक्कीस से ग्यारह से और अंतिम तिथि देख पा रहे होंगे यहाँ पे लास्ट डेट जो है बीस बारह दो हज़ार तेईस है। तो आप आवेदन अगर करना चाहते हैं तो कैसे फॉर्म को भरना है, पूरी डिटेल क्या है, ये सब सारी जानकारी जो हम लोग इस वीडियो में देखेंगे और कैसे फॉर्म को भरना है ये भी देखेंगे स्टेप बाय स्टेप। तो बने रहिएगा हमारे साथ। तो टोटल सीटों की संख्या बात करें तो आठ सौ तिरसठ है। और देखिए यहाँ पे जो दिल्ली गवर्नमेंट की ये वैकेंसी है तो यहाँ पे आपको ये ध्यान रखना होगा कि राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र है दिल्ली, तो इसमें सभी राज्यों के कैंडिडेट को आरक्षण वगैरह जो है सेंट्रल गवर्नमेंट के जैसा ही दिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप कोई भी राज्य के हैं तो आपको सेंट्रल गवर्नमेंट का आरक्षण आपको यहाँ पे मिलता है। तो इक्कीस ग्यारह से शुरू हो चुकी है, बीस बारह तक आप आवेदन कर सकते हैं। एप्लीकेशन फ़ीस देखिए, आप किसी भी राज्य के हों तो आपको देखिए यहाँ पे बताया गया है general, E W S, O B C को सौ रुपये लगेंगे। सभी महिला चाहे किसी भी राज्य के हों कोई पैसा नहीं लगेगा और एस सी, एस टी और दिव्यांग चाहे किसी भी स्टेट के हों कोई पैसा नहीं लगेगा। आगे बात करें तो एज कितनी होनी चाहिए, तो बीस बारह दो हज़ार तेईस को आपकी उम्र जो है अट्ठारह से कम से कम अट्ठारह होनी चाहिए और अधिकतम तीस से बत्तीस दिया गया है यहाँ पे पोस्ट वाइज। तो पोस्ट वाइज नीचे यहाँ पे देखिए आप देख पाएंगे कि किस पोस्ट में कितनी एज होनी चाहिए यहाँ पे दिया हुआ है। तो एक एक करके आप अपना देख लेंगे, ठीक है। अब बात करें यहाँ पे देखिए कौन से पोस्ट के लिए आप आवेदन करना चाहते हैं, पहले अपने क्वालिफिकेशन को देखिएगा। जैसे कि मैं एक बात करता हूँ, यहाँ पे देखिए पोस्ट कोड दिया हुआ है बहत्तर दो हज़ार तेईस फार्मासिस्ट होम्योपैथी। अगर इसको आप आवेदन करना चाहते हैं तो इसमें बयालीस सीटें हैं, उम्र अठारह से सत्ताईस साल है। और देखिए अठारह से सत्ताईस साल तो ये जनरल के लिए है और जो एस सी एस टी होंगे उनको पाँच साल एक्स्ट्रा छूट मिल जाएगा और जो ओबीसी जो ओबीसी होंगे उनको तीन साल की एक्स्ट्रा छूट मिल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे हो गया, यानी कि अठारह से बत्तीस साल आपका हो जाएगा एस सी एस टी के लिए। तो इसी प्रकार से आप जोड़ लेंगे, ठीक है। तो मैं एक पोस्ट यहाँ पे देख लेता हूँ, यहाँ पे क्वालिफिकेशन नीचे दिया हुआ है, देख पा रहे होंगे। देखिए नीचे क्वालिफिकेशन है, यहाँ पे पोस्ट का नाम है, पोस्ट कोड है, पोस्ट का नाम है और यहाँ पे आपका सीट है और एज है, यहाँ पे क्वालिफिकेशन। तो आपका जो भी क्वालिफिकेशन है उसके अनुसार अपना पोस्ट सेलेक्ट कर लीजिएगा। मैं एक पोस्ट आपको बता देता हूँ जो फ्रेशर के लिए सबसे अच्छा है। तो यहाँ पे देखिए पोस्ट कोड आपको एक सौ तेरह दिखाई दे रही है, एक सौ तेरह दो हज़ार तेईस। बॉर्डर का पोस्ट जो है सिर्फ पुरुषों के लिए यहाँ पे है और उसके नीचे जो ऊपर जो है महिलाओं के लिए देखिए एक सौ बारह post code for female only मार्टून। तो ये फ्रेशर के लिए दोनों सीटें जो है फ्रेशर के लिए है। तो इसमें पुरुष महिला देखिए दोनों के लिए अलग अलग है, तो इसमें आप आवेदन कर सकते हैं। इसमें मिनिमम क्वालिफिकेशन टेन प्लस टू दिया गया है। तो चलिए हम लोग कैसे फॉर्म को भरना है ये भी जान लेते हैं स्टेप बाय स्टेप। तो यहाँ पे देखिए रजिस्ट्रेशन का लिंक दिया हुआ है, तो इस पर क्लिक करेंगे।
और रजिस्ट्रेशन वाला पेज खुल जाएगा। अगर आपने पहले कभी भी DSSSB का फॉर्म भरा है तो आपका पुराना वाला रजिस्ट्रेशन नंबर से ही आपका फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा। अगर नहीं, पहले कभी आवेदन नहीं किए DSSSB में, तो देखिए ये रजिस्ट्रेशन पेज है, ये रजिस्ट्रेशन आपको कंप्लीट करनी होगी। तो चलिए क्या-क्या भरना है रजिस्ट्रेशन में ये देख लेते हैं। रजिस्ट्रेशन करते वक्त क्या ध्यान में रखना है ये देख लीजिए। देखिए अगर मान लिया जाए आपका रोल नंबर में अंक अंक भी दिया हुआ है और ए बी सी डी भी दिया हुआ है, तो आपको ये ए बी सी डी नहीं भरना है, ठीक है। सिर्फ आपको जो अंक दिया हुआ है जैसे कि बारह हो गया, फिर यहाँ से आपका जीरो जीरो दो सौ चार हो गया, तो इस प्रकार से आपको जो है यहाँ पे देखिए रोल नंबर मांगा गया है, ठीक है। दसवीं का रोल नंबर मांगा गया है, तो इसमें वही रोल नंबर भरना है जो आपका दसवीं में रोल नंबर है। अगर ए बी सी डी भी दिया हुआ है तो ए बी सी डी जो है वो नहीं डालना है, ठीक है, उसको छोड़ के ही डालना है। अगर उसी प्रकार से अगर मान लिया जाए आपका सिर्फ अंक वाला ही है और आगे में जीरो जीरो है, तो आगे वाला जीरो जो है छोड़कर ही आपको यहाँ पे दसवीं का रोल नंबर भरना है। तो यही दो चीज़ जो है आपको ध्यान में रखना है, बाकी सब सिंपल है। तो यहाँ पे नेम डालना है, एप्लीकेंट का नाम डालना है, फिर री एंटर करना है नेम, फिर यहाँ पे आपका डेट ऑफ बर्थ क्या है वो डाल देना है दसवीं के अनुसार, फिर री एंटर डेट ऑफ बर्थ है, फिर सेलेक्ट करके डाल देंगे। फिर यहाँ पे देखिए दसवीं का रोल नंबर है, फिर यहाँ पे डालेंगे रोल नंबर, फिर यहाँ पे डाल के कंफर्म नीचे कर लेंगे। फिर आ जाता है किस वर्ष आपने दसवीं पास किया, तो यहाँ पे ईयर सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। फिर आ जाएगा यहाँ पे री एंटर कब आपने पास किया है, तो वो री एंटर आपको दोबारा से सेलेक्ट कर लेना है दसवीं का। फिर यहाँ पे जेंडर आ जाता है, मेल फीमेल जो भी है उसे सेलेक्ट कर ले। फिर यहाँ पे जेंडर दोबारा से आपको सेलेक्ट करना होगा। फिर यहाँ पे देखिए नेशनलिटी आ जाता है, तो इंडियन रहने देंगे। और यहाँ पे फादर नेम यहाँ पे भर देना है जो भी आपका फादर नेम है। फिर यहाँ पे दोबारा फादर का नाम है, फिर यहाँ पे मदर का नाम है, फिर दोबारा से मदर का नाम डाल के री एंटर कर लेना है। फिर अगर आपका कोई अभिभावक वगैरह है, सपोज वगैरह नाम है, हस्बैंड वगैरह का नाम है, तो वो भी डाल सकते हैं, नहीं है तो खाली रहने देंगे, ठीक है। फिर इसके नीचे आते हैं तो मोबाइल नंबर है, दस अंकों का मोबाइल नंबर है, यहाँ पे डाल देंगे। फिर यहाँ पे री एंटर मोबाइल नंबर डालेंगे, फिर ईमेल आईडी है, फिर यहाँ पे ईमेल आईडी डाल के कंफर्म कर लेंगे। फिर देखिए यहाँ पे एक ओटीपी आएगी आपका, गेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो मोबाइल पे और ईमेल आईडी पे ओटीपी आ जाएगी। ओटीपी दोनों में फिल कर लेंगे और जो है आपका वेरीफाई कर लेंगे। ओटीपी से वेरीफाई हो जाने के बाद यहाँ पे आपको मैसेज मिल जाएगी, mobile verify please proceed to register. अब यहाँ पे आएंगे नीचे तो देखिए यहाँ पे आपसे आधार नंबर मांगेगा, दो बार यहाँ पे आधार नंबर डाल देंगे, एक बार यहाँ पे डालेंगे, फिर यहाँ पे डाल के कंफर्म करेंगे। फिर आधार में जो नाम है आपका वो नाम डालेंगे और यहाँ पे फिर दोबारा डाल के कंफर्म कर लेंगे। करने के बाद यहाँ पे एक पासवर्ड आपको बनाना है, आठ अंकों का पासवर्ड बना लीजिएगा, मिक्स पासवर्ड, ठीक है। यहाँ पे बताया हुआ है कैसे बनाना है, इसको पढ़ लीजिएगा। पहले आपको कैपिटल में एक लेटर डालना है, उसके बाद स्मॉल में डालना है, फिर एक नंबर लेटर और उसके बाद एक स्पेशल करेक्टर डाल के पासवर्ड बना लेना है। यानी आठ अंकों का कम से कम आपको यहाँ पे पासवर्ड बनाना है, दोनों में डाल के कर लेना है। फिर यहाँ पे अंडरटेकिंग है, इस पर क्लिक करना है और प्रीव्यू पे क्लिक करके देख लेना है कि सब कुछ ठीक है। उसके बाद यहाँ पे इसको एक्सेप्ट करके सबमिट कर देना है, आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होने के बाद आपको मैसेज भी मिल जाता है, एप्लीकेशन नंबर, रजिस्ट्रेशन नंबर आपके मोबाइल पे चली जाएगी। फिर रोजगार बिहार डॉट कॉम पे आ जाना है और आपको लॉगिन करना है। देखिए यहाँ पे सबसे नीचे आपको लिंक मिल जाएगी रजिस्ट्रेशन और लॉगिन का, तो लॉगिन पे आपको क्लिक करनी है और अपने फॉर्म में लॉगिन करना है। तो यहाँ पे आप अपना जो आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिला है वो और जो आपने पासवर्ड बनाया है उसकी मदद से देखिए क्लिक टू साइन इन पे आपको क्लिक करनी है और अपना रजिस्ट्रेशन नंबर देखिए यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ आ गया और टेंथ रोल नंबर आ गया और टेंथ पासिंग ईयर आ गया, पासवर्ड आ गया जो आपने बनाया है, तो सेम यहाँ पे पासवर्ड आपको डालना है और ये कैप्चा यहाँ पे डालना है और साइन इन कर लेना है, ठीक है। तो एप्लीकेशन नंबर, रजिस्ट्रेशन नंबर आपका यही होता है कि जो जन्म तिथि है वो आपका हो गया और टेंथ का रोल नंबर और पासिंग ईयर, तीनों को मिला के ही कॉम्बिनेशन बना के आपका जो है एप्लीकेशन नंबर आपके मोबाइल पे भेजा जाता है, ठीक है। तो आपका वही रहेगा, तो उसको सुरक्षित रखना है। फिर देखिए यहाँ पे पासवर्ड है, कैप्चा है, डाल के साइन इन कर लेंगे। देखिए यहाँ पे जो आपको होम बटन दिखाई दे रही है, इसके होम बटन के ऊपर आएंगे तो देखिए यहाँ पे आपको देख, देखने को मिल जाता है अप्लाई फॉर न्यू एप्लीकेशन, तो इस पर आपको क्लिक करनी है। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे पोस्ट कोड आपको ध्यान में रखना है कि कौन से पोस्ट कोड के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं, उस पोस्ट कोड को आपको सेलेक्ट करना होगा। देखिए यहाँ पे अप्लाई का ऑप्शन मिल रहा है, तो किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं उस पर आपको क्लिक करनी है। तो देखिए जो मैंने आपको दिखाया था कि 113 पोस्ट कोड, तो देखिए बॉर्डर का यहाँ पे 113 पोस्ट कोड है, इसके सामने वाले लिंक पे आपको क्लिक कर देनी है। अप्लाई now पे क्लिक करेंगे, जैसे इस पर क्लिक करते हैं देखिए आपके सामने अप्लाई का ऑप्शन आ जाता है। यहाँ पे रजिस्ट्रेशन का कुछ डिटेल ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा, तो यहाँ पे कुछ नहीं करना है। यहाँ पे आपको प्रेजेंट एड्रेस फिल कर देनी है, परमानेंट एड्रेस फिल करना है विथ पिन कोड, ठीक है, पिन कोड के साथ। और यहाँ पे कैटेगरी अपनी सेलेक्ट कर लेनी है, S C S T general जो भी है उसे सेलेक्ट करेंगे। तो एस सी एस टी अगर है तो आपको कोई भी पैसा नहीं लगेगा, ठीक है। यहाँ पे सर्टिफिकेट नंबर मांगेगा तो आप अपना कास्ट सर्टिफिकेट का नंबर यहाँ पे डाल देंगे अगर आप एस सी हैं तो, ठीक है। डालने के बाद यहाँ पे देखिए कहाँ से इशू किया गया है वो भी आपको बताना होगा, ठीक है। तो इस पर क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ पे दिखाया हुआ ऑलरेडी दिल्ली, तो आपको दिल्ली जहाँ से भी आपका हुआ है वो आपको सेलेक्ट कर देना है, ठीक है। देखिए मैं यहाँ पे बिहार कर देता हूँ तो ये आ चुका है, ठीक है। फिर आने के बाद यहाँ पे आपको देखिए सर्टिफिकेट नंबर हो गया, इशू डेट हो गया, कहाँ से इशू हुआ, बिहार से या फिर अदर स्टेट जो भी आपका है वो डालेंगे। और सर्टिफिकेट इशूइंग अथॉरिटी कहाँ से, कौन किसने जारी किया है आपका कास्ट सर्टिफिकेट, वो आपको यहाँ पे डालना है। अब देखिए यहाँ पे आ जाता है सब कैटेगरी, इसमें से अगर कुछ है जैसे कि डिपार्टमेंटल कैंडिडेट है, गवर्नमेंट सर्वेंट है, एक्स सर्विसमैन है, तो ये सब में से कुछ है तो सेलेक्ट करेंगे, नहीं तो खाली रहने देंगे, कुछ नहीं सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पे आ जाएगा हाइट चेस्ट वगैरह आपको इस पोस्ट के लिए मांगा गया है, तो जो भी है इसके अनुसार यहाँ पे ऑटोमेटिक आ चुका है, तो इसमें कुछ नहीं करना है।
अब देखिए यहाँ पे अगर कुछ आपका है, जैसे कि दिव्यांग वगैरह है आप, जैसे सुनने में कुछ प्रॉब्लम है तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, देखने में कुछ प्रॉब्लम है तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है, ठीक है। फिर अगर आप कलर ब्लाइंडनेस वगैरह है तो इस पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे कुछ नहीं है तो रहने देंगे, खाली रहने देंगे। और यहाँ पे I am eligible for relaxation in the physical standard for hill area, यानी कि पहाड़ी क्षेत्र से निवास करते हैं तो आपको फिजिकल स्टैंडर्ड में कुछ छूट मिलती है, तो इस पर आपको सेलेक्ट कर लेना है। अगर आप पहाड़ी क्षेत्र के निवासी हैं तो, नहीं है तो इसको इसको भी खाली रहने देना है। अब यहाँ पे आ जाता है तो फिजिकल जो स्टैंडर्ड है उसको एक्सेप्ट कर लेना है। एक्सेप्ट यहाँ पे क्लिक हो जाएगा, ठीक है। एक्सेप्ट होने के बाद यहाँ पे आ जाता है डिक्लेरेशन। डिक्लेरेशन को भी आपको एक्सेप्ट कर लेना है। और करने के बाद देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन आपको और देखने को मिलता है कि divided for by board of any other agency, यानी किसी परीक्षा वगैरह से या बोर्ड वगैरह से आपको निकाला गया है, बैन किया गया है तो यस नो कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने नो ही रहने देना है। फिर यहाँ पे देखिए सेव एंड नेक्स्ट है, सेव एंड नेक्स्ट कर लेंगे। अब दोस्तों नेक्स्ट में आपका फोटोग्राफ का ऑप्शन आ जाता है, तो यहाँ पे फोटोग्राफ आपको अपलोड करना है। तो जो भी आपके पास फोटोग्राफ है उसको अपलोड कर देंगे। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए फोटोग्राफ जो है अपलोड नहीं हुआ है, क्योंकि यहाँ पे फोटोग्राफ जो है मांगा गया है 500 से 700, 500 मल्टीप्लाई 700 पिक्सल का, तो इसी कॉम्बिनेशन का आपको अपलोड करना पड़ेगा। और देखिए केबी भी यहाँ पे बताया गया है 50 से लेकर 300 केबी तक का फोटो आप अपलोड कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको पासपोर्ट साइज का फोटोग्राफ नहीं डालना है, यहाँ पे पोस्ट कार्ड साइज का मांगा गया है, देख सकते हैं पासपोर्ट साइज का नहीं, पोस्ट कार्ड साइज का आपको फोटोग्राफ मांगा गया है। फोटोग्राफ अपलोड हो चुकी है, तो यहाँ पे बड़ा फोटो ही आपका अपलोड होगा, ठीक है। पासपोर्ट साइज का पाँच गुने सात इंच का फोटो या फिर 500 से 500 मल्टीप्लाई 700 पिक्सल का यहाँ पे फोटोग्राफ आपको अपलोड करना है। 50 से 300 के बी के बीच का होना चाहिए। फोटोग्राफ अपलोड हो जाने के बाद यहाँ पे सिग्नेचर है, देख पा रहे होंगे विड्थ जो है, चौड़ाई जो है 140 पिक्सल होनी चाहिए और हाइट जो है 110 पिक्सल का यहाँ पे अपलोड करना है। तो यहाँ पे सिग्नेचर हो गया, यहाँ पे सिग्नेचर अपलोड करना है। फिर यहाँ पे थंब इंप्रेशन अपलोड करना है, साइज यहाँ पे बताया हुआ है। फिर यहाँ पे लेफ्ट, यहाँ पे लेफ्ट थंब इंप्रेशन है और यहाँ पे राइट थंब इंप्रेशन है, तो दोनों अंगूठे का निशान भी आपको अपलोड करनी है। और उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट बटन है, नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर लेना है। अब दोस्तों पोस्ट के अनुसार जो आपने पोस्ट सेलेक्ट किया है उस पोस्ट के अनुसार क्वालिफिकेशन यहाँ पे दिखाएगा। जैसे कि इस पोस्ट के लिए देखिए बारहवीं पास मांगा जा रहा है, तो इस पर आपको क्लिक कर देनी है और नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। देखिए अब यहाँ पे आ चुका है। अब यहाँ पे आपको कहाँ से क्वालिफिकेशन जो है आपको सेलेक्ट कर लेनी है, बारहवीं। यहाँ पे डिसिप्लिन आपका क्या था, आर्ट साइंस, वो आपको सेलेक्ट करना है। देखिए डिसिप्लिन आ चुका है, ठीक है। तो ट्वेल्थ पास यहाँ पे कर लेंगे।
और उसके बाद देखिए नेक्स्ट जो है आपका ऑप्शन खुलता है। तो ये थोड़ा सा सर्वर स्लो होने के कारण जो है देरी से खुलता है, तो थोड़ा सा इंतज़ार करिएगा। अब यहाँ पे परसेंटेज आपका क्या है वो डाल दीजिएगा, ठीक है। फिर किस स्टेट से आपने पास किया है वो डाल दीजिएगा। फिर बोर्ड यहाँ पे आपका आ जाएगा, बोर्ड आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर नहीं रहे तो आपको यहाँ पे लिखने का भी ऑप्शन है, तो लिख भी सकते हैं, ठीक है। फिर अगर नेक्स्ट करते हैं, देखिए यहाँ पे नीचे इसको स्क्रॉल करते हैं, आगे खसकाते हैं, खिसकाने के बाद देखिए यहाँ पे आ जाता है पासिंग मंथ और ईयर, तो ये भी आपको डाल देना है और करने के बाद यहाँ पे नेक्स्ट कर देना है। अब दोस्तों आपका नेक्स्ट में देखिए सारा प्रीव्यू दिखा देगा। अगर आप इसे एडिट करना चाहते हैं तो यहाँ से एक एक करके एडिट भी कर सकते हैं। तो मैंने देख लिया सब कुछ ठीक है, इस पर क्लिक करेंगे डिक्लेरेशन पे और सबमिट फाइनल एप्लीकेशन पे क्लिक कर देंगे, क्योंकि यहाँ पे एस सी एस टी का पैसा नहीं लग रहा था इसलिए पेमेंट नहीं मांगा। अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं तो आपको पेमेंट भी करना पड़ेगा सौ रुपये का, तो पेमेंट कर लीजिएगा। मैं यहाँ पे फाइनल सबमिट पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे सबमिट पे क्लिक करते हैं अब ये फॉर्म जो है सबमिट हो चुकी है, मैसेज भी आ चुका है। आप चाहें तो प्रिंट आउट फिर से आपको लॉगिन करके प्रिंट आउट निकाल लेना है। देखिए यहाँ पे प्रिंट पे आपको ऑप्शन मिल रहा है तो प्रिंट पे क्लिक करेंगे और आपका जो फॉर्म है देखिए यहाँ पे जो आपने अप्लाई किया है इस पर क्लिक करेंगे और प्रिंट एप्लीकेशन पे क्लिक करके अपना फॉर्म जो है डाउनलोड कर लेंगे, ठीक है। तो हो जाएगा आपका इस प्रकार से फॉर्म। देखिए अब प्रिंट का ऑप्शन आ चुका है, नीचे प्रिंट पे क्लिक करेंगे, प्रिंट का आपका ये प्रिंट आउट निकल जाएगा। तो इस प्रकार से फॉर्म को आपको भरना था। उम्मीद करता हूँ जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर ले पल पल की अपडेट के लिए। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।